प्रिय छात्रों, आज हम लोग कक्षा नौ के वाणिज्य विषय के अंतर्गत जो आपका टॉपिक है, मुद्रा का इतिहास, वस्तु विनिमय प्रणाली एवं मुद्रा का उद्गम तथा विकास, इसके संबंध में हम लोग अध्ययन करेंगे। आप सभी जानते हैं कि मुद्रा अर्थात जिसके माध्यम से हम कोई लेन देन करते हैं, वो हमेशा से ही एक लोगों के आश्चर्य का विषय रहा है, आकर्षण का विषय रहा है। सभी व्यक्ति चाहता है कि मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा मुद्रा आए, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आए। तो इसी के इतिहास के संबंध में कि मुद्रा कहाँ से शुरू हुआ, कैसे मुद्रा का आज वर्तमान स्वरूप आया है, इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। आप जानते हैं कि प्राचीन काल में मनुष्य की आवश्यकताएँ बहुत ही सीमित थीं। हर व्यक्ति या हर परिवार अपने आप को आत्मनिर्भर समझता था, सभी आवश्यकता की वस्तुएँ खुद वो बना लेता था और उसका प्रयोग खुद ही करता था। आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरों पर वो निर्भर नहीं रहता था। लेकिन धीरे धीरे मानवीय ज्ञान में जैसे ही वृद्धि हुई, सभ्यता का विकास हुआ, उसी के साथ साथ मनुष्य की आवश्यकताएँ भी बढ़ी और वह आत्मनिर्भर न रहकर एक दूसरे पर निर्भर रहना शुरू कर दिया। अपनी निर्भरता एक दूसरे पर वो कोई किसी वस्तु के लिए निर्भर रहने लगा और दूसरे से वस्तु प्राप्त करने के लिए आवश्यक था कि उसको भी कोई दूसरा वस्तु दे, क्योंकि लेन देन बिना दो व्यक्तियों के और बिना किसी माध्यम के संभव नहीं है। और इसी समय जो विनिमय होता है, लेन देन होता है, उसका जन्म हुआ। क्योंकि जब हम आत्मनिर्भर होते हैं तो हमको किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं होती है, सारी चीज़ें हम स्वयं पैदा कर लेते हैं, स्वयं उसका उपभोग करते हैं। लेकिन जैसे ही निर्भरता हमारी दूसरों पर बढ़ती है तो हम एक दूसरे से संबंध स्थापित करते हैं, वस्तुओं का या और चीज़ों का लेन देन शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं विनिमय क्या होता है, इसकी परिभाषाएँ क्या हैं, विशेषताएँ क्या हैं, आवश्यक शर्तें क्या हैं। आज हम लोग इसके अर्थ और विशेषता के बारे में अध्ययन करेंगे। विनिमय का अर्थ अगर हम साधारण शब्दों में देखें तो दो पक्षों के बीच होने वाली वस्तुओं व सेवाओं के अदल बदल की प्रक्रिया को विनिमय कहते हैं। आपने देखा होगा कि अगर वस्तु के माध्यम से आज से 10-20 साल पहले तक गाँव में फेरी लगाने वाले आते थे और पुरानी वस्तुएँ लेते थे और उसके बदले में नई वस्तुएँ दे देते थे।
आज भी गाँव में आप जाइए जहाँ मुद्रा का इतना प्रसार नहीं है, वहाँ लोग अपना अनाज और तमाम चीज़ें गाँव में जो पैदा होता है उनके खेतों में उसको देकर और उसके बदले में कोई सामान वो प्राप्त कर लेते हैं। मूलतः इसी को वस्तु विनिमय कहा जाता है। प्रोफेसर मार्शल ने इसकी परिभाषा करते हुए कहा है कि दो पक्षों के मध्य होने वाले ऐच्छिक, वैधानिक एवं पारस्परिक धन के हस्तांतरण को ही विनिमय कहते हैं। इसी तरह से प्रोफेसर जेवंस के ने कहा है कि कम आवश्यक वस्तुओं से अधिक आवश्यक वस्तुओं की अदल बदल को ही विनिमय कहते हैं। और ए बाग के मतानुसार हम एक दूसरे के पक्ष में स्वामित्व के दो ऐच्छिक हस्तांतरणों के विनिर्दिष्ट स्वरूप में परिभाषित कर सकते हैं। अर्थात हम विनिमय को इस तरह से देख सकते हैं कि जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से एक वस्तु देकर दूसरी वस्तु प्राप्त करता है तो उसको हम विनिमय कहते हैं। विनिमय की विशेषताएँ क्या हैं? अगर हम परिभाषाओं को ध्यान से देखें तो इससे कुछ विशेषताएँ स्पष्ट हो जाती हैं, जिसमें प्रमुख निम्न है। विनिमय में अभिप्राय धन के हस्तांतरण से है, अर्थात विनिमय में हस्तांतरण होता है, हम अपनी वस्तु दूसरे को देते हैं, दूसरे की वस्तु हम प्राप्त करते हैं, या अपना धन उनको देते हैं उनके बदले में कोई वस्तु हम प्राप्त करते हैं। धन का हस्तांतरण पूर्णतया ऐच्छिक होता है, इसमें किसी प्रकार का दबाव नहीं होना चाहिए। धन का हस्तांतरण वैधानिक होना चाहिए, अवैध तरीके से धन का हस्तांतरण नहीं होना चाहिए। विनिमय में दो पक्ष होने चाहिए और धन का हस्तांतरण परस्पर समझौते के आधार पर होना चाहिए। इसको हम एक उदाहरण द्वारा भी समझ सकते हैं। यदि नकुल अपने मित्र से एक रुपया देकर एक कॉपी लेता है तो वह क्रिया विनिमय कहलाएगी, क्योंकि इसमें धन का हस्तांतरण हुआ है और वह हस्तांतरण ऐच्छिक, वैधानिक तथा पारस्परिक है। किंतु यदि नकुल धमकी देकर कॉपी ले लेता है तो यह विनिमय नहीं होगा, क्योंकि वह हस्तांतरण ऐच्छिक, वैधानिक एवं पारस्परिक नहीं होगा। तो आपने देखा कि किस प्रकार से जो विनिमय होता है दो व्यक्तियों के बीच लेन देन धन के हस्तांतरण को ही हम विनिमय कहते हैं। आगे हम इसमें अध्ययन करेंगे कि वस्तु विनिमय क्या होती है और उसकी विशेषताएँ क्या होती हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you.